नमस्कार दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। कल संडे था इसलिए कोई वीडियो नहीं आई और सैटरडे को भी कुछ व्यवधान था जिसकी वजह से वीडियो नहीं आ पाई थी। आज हड़प्पा सभ्यता, सैंधव सभ्यता की ये वीडियो समाप्त कर दिया जाएगा। इसमें कल से वैदिक सभ्यता पर वीडियो आएगी। सैंधव सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो इस वीडियो में आज हम शामिल किए हैं। साथ ही साथ सैंधव सभ्यता में धार्मिक और सामाजिक जीवन के साथ प्रौद्योगिकी जो वहाँ की है, टेक्नोलॉजी है और जो है आर्ट स्कल्पचर वगैरह है, जो ये सारी चीज़ें इसमें कवर कर लिया है मैंने। तो अब चलिए एक एक करके यहाँ पे हम देखते हैं। सबसे पहले हम धार्मिक जीवन के बारे में देखेंगे कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों का धार्मिक जीवन कैसा था। तो जो भी पुरातात्विक स्थलों से जो भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं उनसे किसी भी प्रकार से इस बात का संकेत नहीं मिलता कि यहाँ किसी धर्म विशेष की उपासना होती थी या किसी धर्म विशेष का लोग पालन किया करते थे। और जो लिपि वहाँ मिली है, चूँकि लिपि भी अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है, इसलिए निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता कि सैंधव सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता में किस प्रकार का धर्म प्रचलन में था। साक्ष्यों के आधार पर ही अनुमान लगाया जा रहा है। साक्ष्यों से जो कयास लगाए जा सकते हैं, वहाँ चूँकि प्राप्त स्थलों से बड़ी संख्या में जो मिट्टी की मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं वो स्त्रियों की मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं। नारी आकृतियों का अंकन है मोहरों पे, और इस दो प्राप्त साक्ष्यों के आधार पर ऐसा कहा जा रहा है कि हड़प्पा सभ्यता का समाज मातृसत्तात्मक था, अर्थात जो माता पक्ष होता था या जो स्त्री होती थी परिवार में, बड़ी स्त्री होती थी, वह शासन करती थी परिवार में। शासन कहने का अर्थ है वह मुखिया होती थी परिवार की, ऐसा एक अनुमान लगाया जा रहा है। इसके अलावा एक हड़प्पा से ही एक स्त्री के गर्भ से निकलते हुए पौधा दिखाया गया है, इसे उर्वरता की देवी माना गया है। तो ऐसा भी अनुमान लगाया जा रहा है कि कहीं न कहीं ये सारे साक्ष्य इशारा कर रहे हैं कि समाज जो था वो मातृसत्तात्मक था। यहाँ देखिए, इसी प्रकार से जिस प्रकार से ये एक मिट्टी की मूर्ति प्राप्त हुई है जिसके गर्भ से निकलता हुआ पौधा दिखाया गया है, लोग उसकी पूजा करते हैं। इसी तरह मिस्र के लोग नील नदी, नील नदी की देवी को आइसिस कहा जाता था। क्या बोला जाता था? आइसिस। उनकी भी वहाँ पे पूजा की जाती थी। तो जितनी भी समकालीन सभ्यताएं हैं, आप वहाँ ज़्यादातर देखेंगे कि प्रकृति की पूजा अवश्य मिलती है और स्त्रियों की पूजा वहाँ देखी जा रही है सामान्यतया। इसके अलावा कुछ और खास खास बातें थी, वो क्या थी? जैसे अगर यहाँ आप देखें तो प्रकृति पूजक के अलावा मोहरों पर बैल का अंकन, पीपल की पत्तियों का अंकल अंकन इस बात की सूचना देता है कि वहाँ पर पशु पूजा भी प्रचलित थी और प्रकृति पूजा भी। तो प्रकृति और पशु इन दोनों की पूजा के साक्ष्य तो अब हमें दिख रहे हैं। इसके अलावा मोहनजोदाड़ो से ही, मोहनजोदाड़ो से इसको थोड़ा सा ऊपर कर ली पीडीएफ। मोहनजोदाड़ो से आप अगर यहाँ देख रहे हैं तो एक मोहर पर एक योगी का अंकन है। योगी क्यों? क्योंकि वह योगी मुद्रा में बैठा हुआ है, पद्मासन में बैठा हुआ है। और ये प्रश्न, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड हो जाती है क्योंकि इस, इस जो पॉइंट है यहाँ पे, इससे बराबर परीक्षा में प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अभी तक सैकड़ों बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है इस तरह से। इसमें तोड़ तोड़ के कई तरह के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। जैसे पूछ लिया जाएगा कि योगी की मुद्रा की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है योगी की, उनके बाईं ओर कौन से जानवर बैठे हैं, दाईं ओर कौन से जानवर बैठे हैं, पैरों के पास कौन से जानवर बैठे हैं, ये पूछा जाता है। तो यहाँ आप देखिए सारे प्रश्नों का उत्तर आपके मिल रहा है। पद्मासन की मुद्रा में बैठे हुए हैं, दाईं ओर चिता एवं हाथी हैं, जो योगी मुद्रा में मिला है उसके दाईं ओर चिता और हाथी हैं, बाईं ओर गैंडा और भैंसा अंकित है, पैरों के पास दो हिरण बैठे हुए हैं। सामान्यतया इन्हें पशुपति या रुद्र देवता कहा गया है। मार्शल महोदय जो हैं उन्होंने इन्हें क्या क्या रुद्र देवता का नाम दिया है। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कालांतर में समय के साथ यही जो रुद्र देवता हैं, पशुपति हैं, यही शिव के रूप में आगे चल के स्थापित हो जाते हैं कालांतर में समय के साथ। तो ये रहा। आगे बढ़ें। इस प्रकार यह प्रमाण मिलता है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग मातृ पूजा, नाग पूजा, वृक्ष पूजा, स्थल पूजा, लिंग पूजा के भी करते थे। लिंग पूजा का भी साक्ष्य मिलता है जो शिव की ओर इशारा कर रहा है कि ये शिव ही रहे होंगे। स्वास्तिक का प्रतीक हड़प्पा सभ्यता से मिलता है। स्वास्तिक का प्रतीक, जैसे देखिए स्वास्तिक का क्या था कि अगर आप लोग जो है जानते होंगे बनाना तो इस तरह, सॉरी गलती हुआ थोड़ा सा, इस तरह से ये स्वास्तिक का चिन्ह बनता है, इस तरह से ये रहता है स्वास्तिक का चिन्ह, तो ये भी हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त होता है। और इस तरह स्वास्तिक के चिन्ह का अनुमान लगाया जाता है कि सूर्योपासना होती थी उस समय, क्योंकि सामान्यतः यह सूर्य से संबंधित है। तो ये माना जाता है कि यहाँ भी सूर्य की उपासना भी होती। देखिए पहले ही बताया जा चुका प्रकृति की पूजा होती थी, तो सूर्य, चांद, पेड़ पौधे, जल, इन सब की पूजा होती थी। सामान्य रूप से समझना है। पुनर्जन्म में विश्वास था, इसलिए मृत्यु के बाद दाह संस्कार के तीन तरीके प्रचलित थे। ये समझने की आवश्यकता है। यहाँ सामान्यतः पूछा जाता है, इससे संबंधित तथ्य कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो हमें ये जानना आवश्यक है कि यहाँ पे क्या था कि तीन प्रकार के समाधान प्रचलित थे। वे तीन कौन-कौन से थे? एक पूर्ण समाधान था। पूर्ण समाधान क्या था कि पूरे शरीर को ही मृत शरीर को जमीन में दफना दिया जाता था और यह तरीका सामान्यतः देखने को मिला था। दूसरा आता है आंशिक समाधान। इसमें क्या होता था कि शरीर को, जैसे पारसी समुदाय वगैरह में आज भी ऐसा माना जाता है कि वे क्या करते हैं, शरीर को खुला छोड़ देते हैं, किसी ऊंचाई वाले स्थान पर छोड़ देते हैं। उससे उसके बाद क्या होता है कि पशु पक्षी जो उस शरीर को भक्षित कर जाते हैं, खा जाते हैं, जो बचता है अवशेष उसको लाके जलाया जाता है। तो आंशिक समाधान का यही अर्थ होता था, जो बचा खुचा शरीर का हिस्सा होता था उसको दफनाया जाता था। इसके पीछे अपने अपने दर्शन है। कुछ लोगों का कहना होता था कि छोड़ देते थे प्रकृति का जो हिस्सा जिसके पास लौट जाता था, जिसके पास से आया हुआ है। उसके अलावा कलश समाधान एक था अंतिम। कलश समाधान में क्या होता था कि शव को जला के राख को एक कलश में, मटके में भर के जमीन के अंदर गाड़ दिया जाता था। तो यह तीन प्रकार के समाधान प्रचलित थे, यह भी सामान्यतः पूछा जाता है। तो ये हमारा समाज धार्मिक जीवन रहा कि धर्म में किस तरह से वहाँ क्या क्या चीज़ें प्रचलित थी, हमने सारा देखा जहाँ से प्रश्न आने की संभावना होती है। सामाजिक में एक चीज़ और नोट कर लेने वाली बात है कि बलि प्रथा दृश्य का अंकन मिलता है, तो ये अनुमान भी लगाया जाता है कि बलि प्रथा रही होगी उस समय में। ठीक है, जादू टोने वगैरह में भी थोड़ा बहुत विश्वास था लोगों का, क्योंकि वहाँ पे ताबीजों वगैरह की भी प्राप्ति हुई है, तो ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि जादू टोना वगैरह भी कुछ रहा होगा। आप कमेंट करके बताने का प्रयास करिए कि जादू टोना तंत्र मंत्र से संबंधित कौन सा वेद है। अब आते हैं सामाजिक जीवन। सामाजिक जीवन देखते हैं। संभवतः समाज मातृसत्तात्मक था। सामाजिक व्यवस्था का मूल आधार परिवार होता था। आज भी देखिए समाज का मूल आधार परिवार ही है। प्राप्त मूर्तियों के आधार पर उस समय के वेशभूषा का अनुमान लगाया जा सकता है, जो मूर्तियां वगैरह मिली हैं, और इससे पता चल रहा है कि साज सज्जा के प्रति लोग बहुत जागरूक थे। इसके तीन आप उदाहरण देख सकते हैं, तीन प्रकार के जो है वहाँ आपको उदाहरण मिलते हैं। यहाँ पे आभूषण स्त्री पुरुष दोनों धारण करते थे, बड़े-बड़े बाल महिला पुरुष दोनों रखते थे, और तो और बालों को बनाने की बहुत सारी विधियां प्रचलित थी। बाल कई डिजाइन के बनाए जाते थे, इसका भी साक्ष्य मिलता है। महिलाएं सिंदूर, लिपस्टिक का भी प्रयोग करती थी। विभिन्न प्रकार के सौंदर्य प्रसाधन प्राप्त हुए हैं वहां से, तो इससे अनुमान लगाया जाता है कि सौंदर्य के प्रति जागरूकता थी लोगों में उस समय भी। समाज में शाकाहारी और मांसाहारी दोनों तरह के लोग रहते थे। समाज मांसाहारी शाकाहारी बहुत समय से चला आ रहा है। मनोरंजन और नृत्य से परिचित थे लोग, इसके भी साक्ष्य मिले हैं, जैसे नर्तकी की प्राप्त मूर्तियां। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे उपकरण मिले हैं जो मनोरंजन का जो है उदाहरण देते हैं। कच्छ की खाड़ी गुजरात, एक गांव है कुरन, गांव है कुरन, कुरन से दो स्टेडियम प्राप्त हुए हैं। अब स्टेडियम का अर्थ हुआ कि बहुत बड़ा स्थान है, घेरा हुआ है, और ऐसा वहाँ जो जो चीज़ें प्राप्त हुई उससे अनुमान लगाया जाता है कि जब बड़े स्तर पर किसी खेल का आयोजन वगैरह या किसी समारोह का आयोजन कराया जाता था तो वहाँ लोग इकट्ठा होते थे।
तो यह भी कहीं न कहीं खेल के प्रति उनकी रुचि और खेल के प्रति उनकी जागरूकता को भी प्रदर्शित करता है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति पहले बता चुका हूँ, बच्चों के खिलौने का उत्पाद वगैरह जो मिले हैं। और अगली बात, युद्ध कला का उन्हें ज्ञान था। अब वे आत्मरक्षा में इनका प्रयोग करते थे या आक्रमण में करते थे, इसका प्रमाण नहीं मिलता, लेकिन वहां पर बर्छी, कुल्हाड़ी, आरा, बसुली अस्त्र भी मिले हैं। यहाँ एक नोट करने वाली बात है, उन्हें लोहे का ज्ञान नहीं था, किंतु कांसा का प्रयोग वो करते थे। तो वहां पर वे कांसे का इस्तेमाल करते थे। तो ये हमें जान लेना आवश्यक है कि वे कांसे का इस्तेमाल करते थे। सामान्यतः तांबा और टीन मिलाकर कांसा बनाते थे। तांबा और टीन इन दोनों को मिश्र, मिश्रित करके कांसे का निर्माण करते थे। प्रौद्योगिकी और कला एवं शिल्प देख लेते हैं। यहाँ क्या है, यहाँ की प्रौद्योगिकी कला शिल्प काफी उन्नत अवस्था में थी। लोग लोहे से परिचित नहीं थे, लेकिन तांबा और टीन मिलाकर कांसा नामक धातु बनाते थे। इसके अलावा लुप्त मोम विधि द्वारा, इससे पहले मैं बता चुका हूँ पिछली वाली वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देखिए, उसमें बता चुका हूँ यह विधि कैसी थी। इससे वे मूर्तियों का निर्माण करते थे। इसके अलावा सोना चांदी आदि का भी उन्हें ज्ञान था। शंख, सीसा, आप देख सकते हैं, शंख, सीसा, हाथी दांत, घों, घोंघा आदि के बने उपकरणों का भी प्रयोग करते थे। कटाई बुनाई होती थी, सुई और तकली का इस्तेमाल होता था, जिससे पता चल रहा है कि वो कपड़े की बुनाई उनाई भी बेहतरीन तरीके से होती थी। ऊनी और सूती दोनों प्रकार के वस्त्र वहां से प्राप्त होते हैं। मिट्टी के बर्तनों के निर्माण के लिए चाक का प्रयोग होता था। उस चाक के प्रयोग के लिए, चाक का जो प्रयोग है मिट्टी के बने बर्तन, खिलौने, मुद्राओं आदि सब के लिए होता था। इसके अलावा वहां पर चूंकि देखिए पकी ईंटें जो निर्माण हुआ है वहाँ बहुत सारी जगहों पे पकी ईंटों का प्रयोग होता था, तो ईंटें कहाँ पकाई जाती थी, तो भट्ठे बने थे बड़े-बड़े। तो वहाँ से पता चलता है कि ईंट उद्योग भी काफ़ी विकसित अवस्था में था। ईंट आयताकार भी होती थी, वर्गाकार भी होती, जो है वक्राकार भी होती थी, कई प्रकार की ईंटें मिले हैं। हम अपनी पिछली वीडियो में बता चुके हैं कहाँ से किस प्रकार की ईंटें प्राप्त हुई हैं। आप वहाँ पहुँच के वीडियो को देखिए और वहाँ से जानकारी इकट्ठा करिए। लोथल में मनके का कारखाना प्राप्त हुआ है, कारखाना मिला है, इसका अर्थ यह हुआ बड़े स्तर पे उस उद्योग का विकास हो चुका था। तो यह हड़प्पा सभ्यता का शिल्प और प्रौद्योगिकी संबंधी था। चूंकि लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है, चूंकि जितना अभी तक हड़प्पा सभ्यता के बारे में जितनी भी जानकारी प्राप्त हुई है यह पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर ही है।
लिपि अभी नहीं पढ़ी जा सकी है, अन्यथा इसके बारे में और भी रहस्योद्घाटन होना बाकी है। इस लिपि में चौंसठ मूल चिन्ह हैं और 200 से 400 तक अक्षर हैं। यह लिपि भाव चित्रात्मक है। यहाँ देखिए एक इन्फॉर्मेशन है, मैं जैसा कि बता चुका हूँ कि एक एक प्रश्न ऐड करूँगा हर वीडियो में अपने, और यह प्रश्न आपको पूरी वीडियो देखेंगे आपको इसमें मिल ही जाएगा। पिछला वीडियो में एक प्रश्न दिया हुआ था, गोसिपियस ओवेसियस है क्या था? तो यह कपास की एक प्रजाति थी और यहाँ पर हम उसका उत्तर दिए हैं, पहले प्रश्न था। अब इसी वीडियो में हम एक और प्रश्न आपको देने वाले हैं, अगर आप वीडियो ध्यान से देख रहे हैं तो उसका भी हल आप बड़े आराम से कर लेंगे उस प्रश्न को। पहले देख लेते हैं, अभी हमने हड़प्पा सभ्यता के बारे में सारा डिटेल देख लिया, अब देख लेते हैं इस सभ्यता का पतन। हमने उद्भव देखा, विकास देखा, उससे संबंधित विशेषताएं देखी, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सारा कुछ देखा। अब हम देख ले रहे हैं आखिरकार इतनी विकसित सभ्यता, इतनी मजबूत सभ्यता का पतन कैसे हो गया। इस विषय में भी कोई विशेष जानकारी हमें अभी तक प्राप्त नहीं हुई, कोई पुख्ता प्रमाण नहीं मिला है। विभिन्न विद्वानों द्वारा अलग-अलग अनुमान लगाया जा रहा है। इनमें पहला आता है आर्यों का आक्रमण। गार्डन और व्हीलर का अनुमान है कि मध्य भूमध्य इस भूमध्य सागरी प्रदेश में एक प्रकार की जनजाति रहती थी, घुमंतु जनजाति, जो घूमते घूमते इस क्षेत्र में आई और उसने आक्रमण किया और आक्रमण करके इस सभ्यता को पूरी तरह नष्ट कर दिया। दूसरा आता है पारिस्थितिकी असंतुलन। जो फेयर और सर्विस हैं, ये फेयर सर्विस नामक कोई विद्वान है, इनका कहना है कि जो वहाँ पर पर्यावरण में परिवर्तन आया, असंतुलन आया, उसकी वजह से यह सभ्यता नष्ट हो गई। एम एस वत्स कह रहे हैं नदी मार्ग में परिवर्तन, नदी ने मार्ग परिवर्तित कर दिया जिसकी वजह से सभ्यता नष्ट हो गई। मैके और आर एस राव का कहना है कि बाढ़ की वजह से सभ्यता नष्ट हुई। डीपी अग्रवाल का कहना है घग्गर का सूख जाना, घग्गर नदी आज भी बहती है, हरियाणा के एरिया में बहती है, राजस्थान, आप उसको पता करिए। कहा जा रहा है कि यह सर, कुछ विद्वान मानते हैं यही सरस्वती नदी थी, तो आप इसको देख लीजिएगा। भूकंप एवं जल प्लावन, रैक्स एंड डेक्स ने कहा भूकंप और जल प्लावन इसका कारण रहा। तो कारण कुछ भी रहा हो, हमें अपने परीक्षा के दृष्टिकोण से ये ध्यान रखना है कि यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। कभी दे देगा कि हड़प्पा सभ्यता के पतन के इस कारण को किस विद्वान द्वारा प्रतिपादित किया गया है, किसने कहा है, किसने अनुमान लगाया है। तो यह रहा। और इसी स्लाइड की ये अंतिम स्लाइड है इस वीडियो का। यहाँ प्रश्न देने जा रहे हैं आपको। अगर वीडियो आपने ध्यान से सुना है तो आप इस प्रश्न को जरूर अटेम्प्ट करिए और सही उत्तर देने का प्रयास करिए, और हम सही उत्तर आपको इस प्रश्न का अगली वीडियो में अपने देंगे। प्रश्न है, सैंधव सभ्यता के विषय में सत्य कथन है, हैं कौन से हैं, या है, एक है या दो है या दोनों है। प्रकृति पूजक थे सैंधव सभ्यता के लोग, लोहे के अस्त्र शस्त्र का प्रयोग करते थे। एक और दो दोनों सत्य हैं, केवल एक सत्य है। आपको जो सही लग रहा हो कमेंट बॉक्स में उसका उत्तर देने का प्रयास करिए। और अगली वीडियो लेके मिलते हैं वैदिक सभ्यता। वैदिक सभ्यता के बारे में संपूर्ण जानकारी मिलेगी विश्लेषण के साथ आपको, और उसका पीडीएफ भी अगर आपने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है तो कर लीजिए, वहाँ पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।